कॉर्डनिलिया सुराब जी पहली महिला है जिनको बॉम्बी उनिवर्सिटी में एडबिशन मिला और वो भारत की पहली female lawyer बनी कॉर्डनिलिया सुराब जी का जन 15 नुवेंबर 1867 में नाशिक में एक पारसी family में हुआ बॉम्बी उनिवर्सिटी से graduate होने के बाद वो भारत की पहली महिला बनी जिन्होंने ऑक्सपर्ड उनिवर्सिटी में law की पढ़ाई की वैसे देखा जाया तो भारत की पहली वेक्ती बनी जिन्होंने ऑक्सपर्ड में पढ़ाई की क्योंकि इससे पहले किसी भी भारतिये ने ओक्सपर से डिग्री हासिल नहीं की थी इंडियाने के बाद उन्होंने लॉकी प्रैक्टिस शुरू की पर पुरुष प्रधान भारतिये समाज में उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा कॉर्णिलिया सुराब जी ने करीब 600 महिला आये और अनाद बच्चों के किसे सलड़े कई बार तो बिना किसी फीस के 1919 में वो अपने लंडन के घर बस गई और 1954 में उसी घर में उनका दिहान थुआ कॉर्णिलिया सुराब जी हम सब के लिए खास कर महिलाओ के लिए एक प्रेड नस्तरोत है न्यूज इन एमिनेट उनके महान जीवन कार्य को सलाम करता है